Hello guys, welcome back to my YouTube channel study fire GK. और आज के इस लेक्चर में जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, पर्यावरण की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे अंतरिक्ष विज्ञान के तमाम उन प्रश्नों की जो एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और सभी एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन इस वीडियो में लिए गए हैं। टॉप ट्वेंटी प्रश्नों को लिया गया है, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ओके, चलिए वक्त न बर्बाद करते हुए फिर स्टार्ट करते हैं। अंतरिक्ष विज्ञान जब भी नाम ये हमारे सामने आता है तो दोस्तों आप लोगों की अगर बात की जाए तो ये आपको ज़रूर ये आपके जहन में एक क्वेश्चन उठता होगा कि अंतरिक्ष विज्ञान आखिर है क्या। तो ये अंतरिक्ष विज्ञान के पहले इस वीडियो को स्टार्ट होने के पहले आप लोगों को सबसे रूबरू करवा देता हूँ। सबसे पहले वायुमंडल, क्योंकि अंतरिक्ष को समझने के पहले हमको वायुमंडल की चीज़ें की चीज़ों को क्लियर करना होगा, आखिर वायुमंडल क्या होता है। तो मैं थोड़ा सी जगह लेना चाहूँगा यहीं पर, ओके, और दो मिनट में आपको चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। देखिएगा, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके वायुमंडल की। तो वायुमंडल की अगर बात की जाए तो, तो गाइस आप लोगों ने पढ़ा होगा वायुमंडल की कितनी परतें होती हैं, पांच परतें होती हैं। क्लियर है? तो जो पांच परतें होती हैं यहाँ पर सिंपल मैं समझा देता हूँ आपको। ये पृथ्वी की जो परतें होती हैं ये कितनी परतें होती हैं, पांच परतें होती हैं। तो अगर इसकी बात की जाए तो ये देखिए, प्रथम जो परत होती है आपकी क्षोभमंडल होती है। कौन सी होती है? क्षोभमंडल होती है। फिर ये सेकेंड आपकी जो लेयर आती है जो दोस्तों आप याद रखिएगा एक समताप मंडल होती है। कौन सी होती है? समताप मंडल, है ना। इसके अलावा हम बात करें तो ये तीसरे नंबर की जो लेयर होती है आपकी कौन सी, मध्यमंडल होती है। मध्यमंडल के बाद आपके नंबर में आती है फिर आपकी आयन मंडल। कौन सी आती है? आयन मंडल। और इसके आयन मंडल बहुत इंपॉर्टेंट परत है, आप याद रखिएगा। आयन मंडल में ही आपके सैटेलाइट वगैरह जो भी उपग्रह वगैरह स्टेब्लिश किए जाते हैं, स्थापित किए जाते हैं या प्रक्षेपित किए जाते हैं, वो आयन मंडल में ही स्थापित किए जाते हैं। ओके, और इसके अलावा जो आपकी लास्ट जो लेयर आती है इसकी वायुमंडल की, वो आती है बाह्य, बाह्य वायुमंडल। तो आप इसके अलावा अगर बात की जाए तो आप याद रखिएगा विशेष रूप से अब अब बात कर लेते हैं किसकी, हम अंतरिक्ष विज्ञान की। अब अंतरिक्ष विज्ञान क्या होता है, कुछ यहाँ पर डेफिनेशन है, लाइनों को पढ़ेंगे गौर से तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ओके दोस्तों, देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आपको यहीं पर मिल जाएगा। देखिएगा, आपसे सिर्फ ये पूछा जा रहा है कि अंतरिक्ष क्या है। सिंपल आप लोगों को ये याद रखना कि स्पेस को हम हिंदी में अंतरिक्ष कहते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट बात करेंगे, जब हम पृथ्वी से ऊपर या पृथ्वी से ऊपर हमने बात की ना कि पृथ्वी के ऊपर पांच लेयर हैं, है ना, तो पृथ्वी से ऊपर 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर जाते हैं तो वहाँ वायु और ऑक्सीजन पूरी तरह से खत्म हो जाती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं, और वहीं से अंतरिक्ष शुरू हो जाता है। तो क्लियर आप लोग याद रखिएगा, जैसे जैसे वायुमंडल में ऊपर की ओर जाते हैं तो वायु का जो घनत्व होता है, जो डेंसिटी होती है, बोल सकते हैं वायु की जो मात्रा होती है कम होती जाती है, या ऊपर पहुंचने पर क्या हो जाता है, पूरे रूप से या संपूर्ण रूप से ऑक्सीजन जो होती है वो नष्ट हो या ख़त्म हो जाती है। ऑक्सीजन के अभाव में अगर बोल सकते हैं या फिर आप बोल सकते हैं ग्रेविटी वहाँ पर बिल्कुल भी नहीं पाया जाता है, है ना। इसके अलावा ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, ये ये देखिएगा 100 किलोमीटर नीचे से स्पेस और पृथ्वी के बीच की जगह को वायुमंडल कहते हैं। देखिए ये मैंने पहले समझा दिया आप लोगों को, वायुमंडल क्या होता है। वायुमंडल में पांच परतें होती हैं, है ना। सौ किलोमीटर के नीचे से स्पेस और पृथ्वी के बीच की जगह को क्या कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं। अब अंतरिक्ष किसे कहते हैं, तो सिंपल आप लोग डेफिनेशन देंगे कि इस पृथ्वी के ऊपर का वह क्षेत्र जो सौ किलोमीटर के ऊपर का एरिया क्या कहलाता है, अंतरिक्ष कहलाता है। सिंपल है, तो अंतरिक्ष क्या है, सिंपल आंसर दे पाएंगे। क्लियर है। अब बात करते हैं इससे बनने वाले तमाम उन प्रश्नों की जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले ये आपके सामने एक क्वेश्चन निकल के आता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। देखिएगा ये पूछा जा रहा है सिंपल आपसे कि किस अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री ने अंतरिक्ष विज्ञान के साथ या अंतरिक्ष के साथ सॉरी अंतरिक्ष के साथ चंद्रमा पर भी भ्रमण किया था। देखिए अंतरिक्ष में यात्रा तो की थी, इसके साथ क्या पूछा जा रहा है, चंद्रमा पर भी भ्रमण किया था। देखिए इसमें हमने ऑलरेडी आंसर लगा के रखा है, लेकिन आप लोगों को क्लिक करना चाहिए दिमाग में कि आंसर इसका क्या होगा। तो ये ए बी सी डी आपको ऑप्शन दिए गए हैं, याद रखिएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आप याद रखिएगा एलन शेफर्ड। एलन शेफर्ड ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये महत्वपूर्ण अंतरिक्ष विज्ञानी हैं, तो आप लोग याद रखिएगा एलन शेफर्ड का नाम। ये अमेरिकी अंतरिक्ष विद्यार्थी हैं, आप याद रखिएगा। इसके अलावा अगर बात की जाए तो ये अंतरिक्ष में प्रवेश कर चुके थे 1961 में, आप याद रखिएगा विशेष रूप से 1961 में अंतरिक्ष में। इसके अलावा इन्होंने चंद्रमा पर भी भ्रमण किया था 1971 में। कब किया था? 1971 में, याद रखिएगा। तो विशेष रूप से क्या याद रखेंगे, अमेरिकी अंतरिक्ष विद्यार्थी हैं एलन शेफर्ड, इन्होंने चंद्रमा के साथ कहाँ पर कदम रखा था, तो आप लोग याद रखिएगा चंद्रमा और दो जगह पर, चंद्रमा और आप याद रखिएगा अंतरिक्ष पर। क्लियर है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है, किस अंतरिक्ष यात्री की पहली बार अंतरिक्ष अभियान के दौरान मृत्यु हो चुकी थी या मृत्यु हो गई थी। तो विशेष रूप से याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन, क्योंकि अंतरिक्ष में ही इनकी मृत्यु हो चुकी थी। देखिए आप लोगों को कहीं ना कहीं ये नाम एक क्लिक करता होगा कि कल्पना चावला की जो मौत हुई थी वो भी अंतरिक्ष पर हुई थी। तो देखिए दोस्तों अगर बात की जा रही है विश्व लेवल में, है ना, कल्पना चावला की अगर बात की जाए तो पृथ्वी की जो निचली परत थी या बोल सकते हैं वायुमंडल की कुछ परतों की या वायुमंडल या बोल सकते हैं पृथ्वी की कुछ ही दूरी पर इनका दुर्घटनाग्रस्त हो गया था विमान, है ना। इसके अलावा हम अंतरिक्ष की बात कर रहे हैं, यानी कि सौ किलोमीटर ऊपर के एरिया की बात कर रहे हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, व्लादिमीर कोमाराव या कोमीराव, है ना। याद रखिए कोमीराव क्या है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये याद रखिए व्लादिमीर जो कोमीराव हैं ये रूसी विज्ञानी हैं, आप लोग विशेष रूप से याद रखिएगा कहाँ के विज्ञानी हैं, एक रूसी यानी रशिया के विज्ञानी हैं, अंतरिक्ष विज्ञानी हैं। इसके अलावा इनकी अगर बात की जाए तो आप याद रखिएगा ये दो बार अंतरिक्ष यात्रा में गए हैं। दूसरी बार अगर बात की जाए तो ये चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ को, और सोयुज नामक एक आप इसका अंतरिक्ष यान था इनका, तो आप याद रखिएगा दूसरी बार ही इनका दुर्घटनाग्रस्त विमान हो चुका था, इसकी वजह से इनकी अंतरिक्ष पर ही मौत हो चुकी थी। तो आप लोग याद रखिएगा इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। देखिएगा नेक्स्ट पूछा जा रहा है आपसे क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारत के राकेश शर्मा किस वर्ष अंतरिक्ष यात्रा पर गए थे? सिंपल क्वेश्चन है, काफ़ी बार ये पूछा भी गया अदर कॉम्पिटेटिव एग्जामों में। ओके, तो आप याद रखिएगा भारत के जो राकेश शर्मा हैं, है ना, राकेश शर्मा भारत के प्रथम अंतरिक्ष विज्ञानी हैं, इनका नाम काफ़ी फेमस है, तो आप लोग याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप लोग याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा 1984। तो आप याद रखिएगा 1984 में ये अंतरिक्ष पर यात्रा पर गए थे, तो आप लोग याद रखिए राकेश शर्मा का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आप लोगों से पूछ लिया जाता है कि किस स्टेट से रिलेटेड है, क्योंकि इंडियन है, तो आप लोग याद रखिएगा पंजाब, पंजाब के लुधियाना से रिलेटेड संबंध रखते हैं, आप याद रखिएगा। ओके, चलिए इसके अलावा हम बात कर लेते हैं, इन्होंने एक इस पे कथन भी दिया था, तो कथन आप लोग जरूर याद रखिएगा। तत्कालीन उस समय के जो प्रधानमंत्री थे उनके द्वारा पूछे जाने पर अंतरिक्ष या बोल सकते हैं अंतरिक्ष से भारत कैसा दिखता है, है ना, तो उस समय के जो प्रधानमंत्री थे उन्होंने पूछा था, है ना, फ़ोन के जरिए, तो अंतरिक्ष ऊपर से कैसा दिखता है, तो उन्होंने जवाब दिया था। उन्होंने क्या जवाब दिया था? सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। ये आप कथन स्टेट रूप से स्टेटमेंट है उनका, किनका? राकेश शर्मा जी का, तो विशेष रूप से याद रखिएगा, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। क्लियर है? चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर बी। चलिए अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिएगा question number four. Question number four की अगर बात की जाए तो आप, आप लोग दोस्तों याद रखिएगा, चंद्रमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? चंद्रमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति की अगर बात की जाए तो नील आर्मस्ट्रांग का नाम आगे आता है और ये काफ़ी फेमस वैज्ञानिक है, तो आप याद रखिएगा ये अमेरिकी वैज्ञानिक हैं, तो ऑप्शन नंबर बी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, नील आर्मस्ट्रांग। ओके, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, किसने कहा था कि मैं अंतरिक्ष के लिए ही बनी हूँ? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट कथन है दोस्तों, तो आप लोग याद रखिएगा किसने कहा था मैं अंतरिक्ष के लिए बनी हूँ। ऑप्शन नंबर आपके ए बी सी डी सारे के सारे ऑप्शन आपके फ्रंट पर दिख रहे हैं, देखिएगा Sunita Williams, Kalpana Chawla, Sally Ride, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा, कल्पना चावला का स्टेटमेंट है। अगर कल्पना चावला की अगर बात की जाए दोस्तों तो आप याद रखिएगा कल्पना चावला का संबंध हमारे इंडिया से है, भारतीय मूल की विज्ञानी है, प्रथम विज्ञानी है जो कि महिला है, तो आप याद रखिएगा इनका जो संबंध है, इनका अगर जन्म की अगर बात की जाए तो आप याद रखिए करनाल हरियाणा में इनका जन्म हुआ था, तो भारतीय मूल की विज्ञानी हैं, आप विशेष रूप से याद रखिएगा, है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट, चंद्रयान प्रथम परियोजना का प्रथम नाम क्या था? देखिए दोस्तों चंद्रयान जो फर्स्ट था इसका प्रथम जो पहली बार जो नाम रखा गया था क्या रखा गया था, ये आपके ऑप्शन नंबर दिए गए हैं, तो देखिएगा इसका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सोमयान। सोमयान इसका नाम रखा गया दोस्तों दोस्तों तो आप याद रखिएगा सोमयान इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं, देखिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। तो क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे ये पूछा जा रहा है कि सेलेनोलॉजी किस उपग्रह के अध्ययन से संबंधित है? सेलेनोलॉजी किस उपग्रह के से अध्ययन से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ई चंद्रमा। चंद्रमा के अध्ययन को सेलेनोलॉजी कहते हैं दोस्तों। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पूछा जा रहा है, चंद्रयान टू कब लॉन्च किया गया था? सिंपल है और काफ़ी बार इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि नवीनतम है, तो आप आप लोग याद रखिएगा चंद्रयान टू की बात की जा रही है, है ना। इसके अलावा बात कर लेते हैं चंद्रयान टू की ही पहले बात करते हैं। चंद्रयान टू आप याद रखिएगा ये आपका बाईस जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था। आप याद रखिएगा कब किया गया था, बाईस जुलाई 2019 को। तो विशेष रूप से आप क्या याद रखेंगे, बाईस जुलाई 2019। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम question number nine. Question number nine simple है, आप याद रखिएगा इसरो ने किस यान से, इसरो ने किस यान से चंद्रयान टू को प्रक्षेपित किया था? याद रखिएगा इसरो ने किस यान से चंद्रयान टू को प्रक्षेपित किया था, तो आप याद रखिएगा G S L V, G S L V M K third. G S L V का फुल नेम की अगर बात की जाए तो यहाँ पे याद रखिएगा geo synchronous satellite launch vehicle. M K का मतलब मार्क आप याद रखिएगा थर्ड, मार्क थर्ड। ओके, तो आप याद रखिएगा। देखिए बात इसरो की आती है तो इसरो का आपको याद रखिएगा, इसरो ये विश्व लेवल में, सॉरी इंडिया लेवल में बहुत बड़ी संस्था है जो स्पेस के लिए काम करती है, अंतरिक्ष के लिए काम करती है इंडिया की, है ना। तो इसरो की अगर बात की जाए तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल नेम होता है, आप याद रखिएगा इसरो का। इसके अलावा इसकी स्थापना की अगर बात की जाए तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में, आप याद रखिएगा 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसकी स्थापना की गई थी। तो विशेष रूप से फैक्ट याद रखिएगा, ओके, पूछे जा सकते हैं आपसे। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। तो क्वेश्चन नंबर टेन आपसे पूछा जा रहा है कि भारत ने किस यान के द्वारा मंगलयान को प्रक्षेपित किया था। मंगलयान की अगर बात की जाए दोस्तों तो आप याद रखिएगा प्रक्षेपित किया गया था, आप याद रखिएगा यान आपसे पूछा जा रहा है, प्रक्षेपण यान आप क्लियर रखिएगा, तो आप याद रखिएगा पी एस एल वी, ये सी आपको यहाँ पर आना था, है ना, थोड़ा कंप्यूटर मास्टर द्वारा गलती हो चुकी है, माफ़ी चाहेंगे शब्द के लिए। ट्वेंटी नाइन यहाँ पर आना था, तो पी एस एल वी है ओनली, याद रखिए P S L V twenty nine यानी पोलर सैटेलाइट, इसका फुल नेम क्या होता है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, है ना, polar satellite launch vehicle twenty nine, okay, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, देखिए यही, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहीं पे आ गया है आपका, ये पी एस एल वी का फुल फॉर्म क्या है, पी एस एल वी का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, है ना, याद रखिएगा विशेष रूप से। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या पूछा जा रहा है, गगनयान में, गगनयान में भारत कितने लोगों को अंतरिक्ष पर भेजने की योजना बना रहा है। देखिए अभी भेजा नहीं गया है, ये जो गगनयान है अभी भेजा नहीं गया है, इसकी योजना बनाई जा रही है। तो विशेष रूप से आप याद रखिएगा गगनयान को, गगनयान को भेजने के लिए कितने लोगों को तैयार किया जा रहा है गगनयान में, तो आप लोग विशेष रूप से याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, तो इसका ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीन लोगों की योजना बनाई जा रही है जिस, जिसमें क्या किया जाएगा, अंतरिक्ष पर भेजा जाएगा। 2022 में इसको प्रक्षेपित किया जा रहा है। इससे और भी फैक्ट हैं तो आगे बात करेंगे, है ना। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपसे पूछा जा रहा है, विशेष रूप से आप याद रखिएगा हब्बल अंतरिक्ष वेधशाला किस देश की है। हब्बल जो अंतरिक्ष वेधशाला है, हब्बल अंतरिक्ष वेधशाला किस देश की है। वेधशाला का संबंध आप याद रखिएगा ये कृत्रिम उपग्रह से है, है ना। आप एक, एक प्रकार से कह सकते हैं कि एक कृत्रिम उपग्रह है जो विशेष रूप से कहाँ पर तैनात किए गए हैं, या अंतरिक्ष पर तैनात कर दिए गए हैं, जो विशेष रूप से यहाँ की जो फोटोज़ वगैरह हैं उसको कैप्चर करके ज़मीन पर भेजने का काम करते हैं। ओके, क्लियर रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हब्बल जो वेधशाला है वो कहाँ की, किस देश की है दोस्तों, आप याद रखिएगा नासा। नासा जो है आप लोगों को याद रखना होगा, ये स्पेस एजेंसी है अमेरिका की। कहाँ की है? अमेरिका की स्पेस एजेंसी का नाम है नासा। क्लियर है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ये मिशन आदित्य एल वन किसका अध्ययन है? तो मिशन आदित्य एल वन जो है आप विशेष रूप से याद रखिएगा, मिशन एल वन जो है ये याद रखिएगा विशेष रूप से कोरोना, यानी बोल सकते हैं आप जो सूर्य की लेयर है, सूर्य की लेयर का बाहरी जो आवरण होता है कोरोना या क्रीड बोलते हैं, तो आप याद रखिएगा उसके अध्ययन के लिए भेजा जाना है कौन सा, आदित्य एल वन। सूर्य के अध्ययन के लिए एक उपग्रह या सैटेलाइट लॉन्च किया जाना है, जिसका नाम रहेगा आदित्य एल वन। क्लियर है, आप याद रखिएगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिएगा, ये क्वेश्चन है सिंपल, आप याद रखिएगा, there is no any, there is no any gods in space, there is no any gods in space, यह कथन किसका है? सिर्फ कथन आपसे पूछा जा रहा है, ये आपके ऑप्शन आपके सामने निकल कर आ रहे हैं। देखिए गाइस, ये ऑप्शन आपके सामने निकल कर आ रहे हैं, Kalpana Chawla, Yuri Gagarin, Scott Kelly. तो आपको ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा, आप याद रखिएगा यूरी गागरिन। यूरी गागरिन का नाम इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि ये भारत, ये ये बोल सकते हैं कि विश्व के प्रथम अंतरिक्ष यात्री थे। कौन थे? यूरी गागरिन। तो विशेष रूप से आप याद रखिएगा। देखिए यूरी गागरिन अगर बात की जाए तो यूरी गागरिन किस देश से रिलेटेड है, तो आप ये भी याद रखिएगा रसिया से हैं। किस देश से हैं? रूस। आप याद रखिएगा, विशेष रूप से इफेक्ट याद रखिएगा। ये इन्होंने 1960 के दशक में अंतरिक्ष में प्रवेश किया था, या कह सकते हैं कि 12 अप्रैल 1961 में यूरी गागरिन ने अंतरिक्ष में प्रवेश कर लिया था। तो प्रथम अंतरिक्ष यात्री हैं विश्व लेवल में, आप याद रखिएगा। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। देखिए नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, सिंपल क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा। विश्व की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री। देखिए यहाँ पर महिला की बात की जा रही है, अगर प्रथम पुरुष की बात की जाती तो यूरी गागरिन का नाम निकलकर सामने आता है, जो कि रसिया रूस से है। क्लियर है। इसके अलावा यहाँ पर महिला की बात की जा रही तो आप याद रखिएगा महिला का ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब भी बात महिला की आएगी तो वेलेंटीना तेरेश्कोवा, आप याद रखिएगा वेलेंटीना तेरेश्कोवा, ये प्रथम ये आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी रूस की ही अंतरिक्ष यात्री हैं, विशेष रूप से आप याद रखिएगा, है ना। इसके अलावा बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है मून पर कदम यानी चंद्रमा पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो चंद्रमा पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति, जैसे कि हमने पहले चर्चा की है, तो आप याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा नील आर्मस्ट्रांग। नील आर्मस्ट्रांग 1969, आप याद रखिएगा 1969 में इन्होंने कदम रखा था। ये कहाँ के अंतरिक्ष यात्री हैं? अमेरिका के हैं। अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम क्या है दोस्तों? आप याद रखिएगा नासा। क्या नाम है? नासा, विशेष रूप से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की।
क्वेश्चन नंबर एट्टीन आपसे पूछा जा रहा है सिंपल, राकेश शर्मा का संबंध किस राज्य से है? ये हमने पहले डिस्कस कर लिया है। देखिएगा देखिएगा इसे पहले ही ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंजाब। राकेश शर्मा का संबंध किससे है? पंजाब से है, तो आप याद रखिए पंजाब के लुधियाना से, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अंत ये राकेश शर्मा का नाम क्यों फेमस है? क्योंकि भारत में अगर बात की जाए तो भारत लेवल में ये भारत के प्रथम अंतरिक्ष यात्री थे। क्लियर है? चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की बात की जाती है तो यहाँ पर याद रखिए भारत का प्रथम वेधशाला मिशन कौन सा है? वेधशाला मिशन की बात की जा रही है। भारत के प्रथम वेधशाला मिशन की अगर बात की जाए तो आप याद रखिए विशेष रूप से ये आपका एस्ट्रोसेट, ये एस्ट्रोसेट लिखा है, आप याद रखिएगा एस्ट्रोसेट, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपके ऑप्शन काफ़ी सारे निकल के आते हैं, तीन चार ऑप्शन है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? और इसको डेट याद रखिएगा, विशेष रूप से आप याद रखिएगा 2015 में लॉन्च किया गया था। कब किया गया था? विशेष रूप से 2015 में, 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। और आप याद रखिएगा सही, ये आपका इसरो का एक केंद्र है, आप याद रखिए विशेष रूप से सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से इसको लॉन्च किया गया था। ओके, तो आप याद रखिएगा विशेष रूप से, क्योंकि भारत का प्रथम वेधशाला मिशन है कौन सा? एस्ट्रोसेट। ओके, चलिए बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन रहेगा, और वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें इसी प्रकार के और भी वीडियो देखने के लिए, और लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं अपनी राय। ओके, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ला, लास्ट है ये वीडियो का। देखिएगा गगनयान को लॉन्च किया जाएगा, गगनयान की बात की जा रही है दोस्तों, तो आप याद रखिएगा विशेष रूप से गगनयान को कब लॉन्च किया जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 2022 में। कब लॉन्च किया जाएगा गगनयान को? विशेष रूप से याद रखिएगा 2022 में गगनयान को लॉन्च किया जाएगा। ओके, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कंप्लीट होता है और मिलते हैं किसी नए टॉपिक में किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।